हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल Mummy Ki Tasty Rasoi में स्वागत है। आज की रेसिपी है आलू पोहा कटलेट की, जो मैंने बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनाई है। तो बहुत ही ज़्यादा crispy और एकदम टेस्टी हमारे कटलेट्स बनकर तैयार होते हैं। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नई वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस करिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आलू पोहा कटलेट बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप पोहा लेंगे। पोहे को हम एकदम साफ़ पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे। तो यहाँ पर हमें पोहे को अच्छी तरह से धो लेना है। पोहे को मैंने धोकर एक स्ट्रेनर पर रख दिया, एक्स्ट्रा पानी हमारा बाहर आ गया। अब इस पोहे को हम पाँच मिनट के लिए साफ़ पानी में भिगो कर रखेंगे। इससे पोहा हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए पोहा हमारा मैशी हो गया है। ये देखिए उंगलियों से मैं इस तरह से मैश कर रही हूँ तो ये आराम से मैश हो रहा है। अब हम इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे। दोनों हाथों के बीच में इस तरह से अच्छी तरह से निचोड़ कर हम सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे। लीजिए सारा एक्स्ट्रा पानी मैंने निकाल लिया है और सारे के सारे पोहे को मैंने एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी तीन उबले हुए आलू। आलू को धोकर उबाल लें, उसके बाद हम आलूओं को मैश करेंगे। आप यहाँ पर ग्रेट भी कर सकते हैं, लेकिन आपको जब कटलेट बनाना हो तो आलू बिल्कुल ठंडे होने चाहिए। आधा इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च बिल्कुल बारीक कट की हुई मिला देते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आप यहाँ पर अपनी पसंद की वेजीज भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये कलर के लिए डाली जाती है, तीखी कम होती है। हाफ टी स्पून रेगुलर लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी कम डालेंगे क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी ऐड की है ना। हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून चाट मसाला, वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब एक बड़े चम्मच से अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिला लेंगे। थोड़ा सा मैंने सभी चीज़ों को मिला लिया है। अब मैं इसमें वो इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी जिससे कि हमारे कटलेट्स में एक अच्छी सी बाइंडिंग आएंगी। तो मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच बेसन ऐड कर रही हूँ। बेसन से बाइंडिंग अच्छी आती है और हमारे कटलेट्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। अब सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरह से मसल कर हम मिला लेते हैं जिससे कि सभी इंग्रेडिएंट्स आपस में अच्छे से मिल जाएं। अब हम इसका एक मिक्स रेडी कर लेंगे मिलाकर अच्छे से। सभी चीज़ें अच्छी तरह से मिल गई है। अब अपने हाथों पर हम ऑयल लगाएंगे जिससे कि जो स्टफिंग है ना ये चिपके ना। तो अब इस तरह से हम अपनी मनपसंद की कोई भी शेप हम दे सकते हैं। जिस शेप के कटलेट्स आपको बनाने हो आप उस शेप के कटलेट्स बना सकते हैं। ये देखिए मैंने सिलेंड्रिकल शेप देकर अब इसे थोड़ा सा मैं हाथ से दबा दूंगी तो इस तरह की शेप हम बनाकर तैयार करने वाले हैं। आप अपनी पसंद की कोई भी शेप बनाइए। इसी तरह से हम सारे कटलेट्स बनाकर तैयार कर लेते हैं।
लीजिए दोस्तों, सारे कटलेट्स मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हमारे कटलेट्स फ्राई होने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। अगर आपको कटलेट्स अभी नहीं बनाने हैं तो आप किसी एयर टाइट कंटेनर में इन्हें फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। जब आपको बनाने हो, पाँच मिनट पहले फ्रिज में से निकाल लीजिए और उसके बाद फ्राई करिए। आज हम अपने कटलेट्स को शैलो फ्राई करने वाले हैं। आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। हमें कटलेट्स फ्राई करने के लिए मीडियम हॉट ऑयल चाहिए। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए। अब सभी कटलेट्स को हम यहाँ पर एक एक करके इसमें रख देंगे, जितने कटलेट्स आसानी से आ जाए। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें कटलेट्स को फ्राई करना है। अभी आप बबल्स काफ़ी देख रहे हैं। जब ये बबल्स कुछ कम हो जाएंगे उसके बाद ही हम इन्हें टर्न करेंगे। थोड़ा सा सिकने देते हैं। ये देखिए हमारे कटलेट्स थोड़े से नीचे से सिक चुके हैं। प्यारा सा लाइट गोल्डन कलर आ चुका है। अब दूसरी तरफ से भी हम इसी तरह से सेक लेंगे। अब सभी कटलेट्स को हम उलट पुलट करके फ्राई कर लेते हैं। देखिए हमारे कटलेट्स बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। मैंने इन्हें दो तीन बार उलट पुलट करके सेक लिया था। अब हमारे कटलेट्स बिल्कुल बढ़िया तरह से तैयार है। अब हम इन्हें एक स्ट्रेनर के ऊपर निकाल लेते हैं। सारे कटलेट्स को मैंने ऑयल में से निकाल लिया है और आप देख सकते हैं, आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कि कटलेट्स कितने ज़्यादा crispy बने हैं। इसी तरह से सारे कटलेट्स बनाकर तैयार कर लेंगे। लीजिए हमारे सारे कटलेट्स फ्राई हो चुके हैं। आइए इन्हें सर्व करते हैं। मैंने इन्हें केचप के साथ सर्व किया है। आप इन्हें अपनी मनपसंद किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक शेयर कमेंट कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं ऐसी एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.